नमस्कार दोस्तों दोस्तों जैसा कि एलपी की वैकेंसी आ चुकी है तो बहुत से लोगों के दिमाग में यही चल रहा होगा कि हम फॉर्म किस जोन से अप्लाई करें और किस जोन का कट ऑफ कितना जाता है। तो सबसे पहले हम आपको कट ऑफ दिखाएंगे सभी जोन का, ताकि आप डिसाइड कर पाएँ कि किस जोन का कट ऑफ कम जाता है, वहाँ पे आप फॉर्म अप्लाई कर सकें। क्योंकि रेलवे में सिलेक्शन का एक मेन फैक्टर ये भी है कि आप फॉर्म किस जोन से अप्लाई करते हैं। तो मैं आपको पूरा जोन का कट ऑफ दिखाऊँगा cbt1 का, उसके बाद मैं अपना स्कोर कार्ड भी दिखाऊंगा cbt1 में मेरा कितना प्रोरेटेड मार्क था और नॉर्मलाइज मार्क मेरा कितना हुआ था। और उसके बाद जब cbt1 आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो जो मेल मेरा आया था वो भी आपको मैं डिटेल में दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको अपना स्कोर कार्ड दिखाता हूँ। तो देखिए, मैं आरआरबी गोरखपुर से अप्लाई किया था। यहाँ पे ऊपर गोरखपुर पड़ा हुआ है, मेरा registration number, roll number hide किया हुआ है और मेरा नाम पड़ा हुआ है Santosh कुमार। तो जो 2018 में जो cbt1 का पेपर हुआ था वो 75 क्वेश्चन का हुआ था। तो यहाँ देखिए रॉ मार्क है आउट ऑफ 75। तो मेरा काट पीट के जो टोटल नंबर हुआ था वो 40 नंबर हुआ था 75 में। तो रेलवे पहले पेपर 75 नंबर का लेती है, उसके बाद उसको 100 नंबर करके आप फिर नंबर कैलकुलेट करती है। तो जब इसको 75 को 100 प्रोरेटेड किया तो मेरा जो नंबर हो गया था वो पचपन दशमलव पाँच पाँच हो गया था और मेरा जो नॉर्मलाइज मार्क हो गया था वो सत्तावन दशमलव चार दो हो गया था। तो गोरखपुर का कट ऑफ कम गया था। तो ऐसे स्टार्टिंग में तो पहले 45 या 46 नंबर कट ऑफ गया था गोरखपुर का, तो मेरा शॉर्ट लिस्ट हो गया था, लेकिन मेरे पार्टनर का नहीं हुआ था फिर। लेकिन गोरखपुर में 8 गुना कैंडिडेट नहीं हो पा रहे थे, तो फिर वो 45-46 से कट ऑफ को और घटा के जितने लोग लगभग में cbt1 में क्वालिफाई थे सबको ले लिया था CBT2 के लिए, क्योंकि मेरे पार्टनर का भी पहले नहीं हुआ था और बाद में जब वो क्वालिफाइंग वाले को सबको ले लिया तो मेरे पार्टनर का भी हो गया था। तो देखिए, M S R listed for second stage, यहाँ पे यस दिया हुआ है। एग्जाम ट्रेड में फीटर डाला था। तो दोस्तों, यह जो आपका एग्ज़ाम ट्रेड सेलेक्ट करना है ये आपको बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा। जैसे आप अगर मैकेनिकल से हैं तो कौन से एग्ज़ाम ट्रेड से पेपर देना चाहते हैं, क्योंकि जो cbt2 में जो पार्ट बी का पेपर होता है वो क्वालिफाइंग नेचर का होता है। अगर आप उसमें क्वालिफाइंग नहीं कर पाएँ तो आप पूरे सिलेक्शन से बाहर हो जाते हैं। तो इसलिए आप जो यहाँ पे एग्ज़ाम ट्रेड सेलेक्ट करिएगा उसको अच्छे से देख के फिर सेलेक्ट करिएगा कि हाँ मेरा किस में तैयारी अच्छा है और मैं उसको क्वालिफाई कर पाऊँगा। और मेरा ये जो पोस्ट प्रेफरेंस था उस समय एलपी और टेक्नीशियन दोनों का था, तो यहाँ पे मैं उसका कोड डाला हुआ हूँ। उसके बाद मुझे ये मेल आया था, dear candidate you have been shortlisted for second stage CBT against C N एक आब्लिक दो हज़ार अट्ठारह। तो ये एक आब्लिक दो हज़ार अट्ठारह की वैकेंसी थी। और उसके बाद जो cbt2 का पेपर था वो दिया था 23/1/2019, बट इसको बाद में थोड़ा कुछ दिन के लिए फिर पोस्टपोन्ड हो गया, तो शायद मार्च या अप्रैल में cbt2 हुआ था। तो ये मेरा स्कोर कार्ड और मेल हो गया। तो हम आपको ले चलते हैं, सभी जोन का कट ऑफ दिखाते हैं ताकि आप डिसाइड कर पाएँ कि किस जोन में कट ऑफ कम जाता है और वहाँ से आप फॉर्म अप्लाई कर सकें।
तो देखिए दोस्तों, R R B L P tech 2018, ये, ये केवल ए एल पी का सी बी टी वन का कट ऑफ है और ये जो नंबर है ये नॉर्मलाइज मार्क्स है। तो यहाँ पे देखिए zone U R O B C S C S T यहाँ पे कैटेगरी वाइज में दिया हूँ। तो सबसे पहले हम अहमदाबाद का देखते हैं। यहाँ पे एम का मतलब है मैकेनिकल और ई का मतलब है इलेक्ट्रिकल। तो अहमदाबाद में मैकेनिकल का पोस्ट था तो वहाँ पे यू आर का कट ऑफ गया था फोर्टी थ्री, ओ बी सी का थर्टी फाइव, एस सी का थर्टी टू और एस टी का ट्वेंटी एट। ऐसे ही अजमेर में इलेक्ट्रिकल का सिक्सटी वन you are का गया था, ओ बी सी का फिफ्टी फाइव, एस सी का फोर्टी नाइन और एस टी का फोर्टी फाइव। और अजमेर में मैकेनिकल का फिफ्टी थ्री, ओ बी सी का फोर्टी फोर और एस सी का थर्टी सेवन, एस टी का ट्वेंटी सिक्स। और इलाहाबाद में इलेक्ट्रिकल का गया था फिफ्टी, you are का, ओ बी सी का फोर्टी वन, एस सी का थर्टी सिक्स और एस टी का ट्वेंटी सेवन। तो ऐसे ही आप सभी जोन का देख लीजिए। और मैं अपना फॉर्म गोरखपुर से अप्लाई किया था, जहाँ पे मैकेनिकल का पोस्ट था वहाँ पे यू आर का कट ऑफ गया था फोर्टी नंबर और ओ बी सी का कट ऑफ गया था थर्टी नंबर और एस सी का कट ऑफ गया था थर्टी नंबर, एस टी का कट ऑफ गया था ट्वेंटी फाइव नंबर। तो स्टार्टिंग में तो यहाँ पे ओ बी सी का कट ऑफ पैंतालीस या छियालीस के अप्रॉक्स बनाया, बट आठ गुना कैंडिडेट नहीं हो पा रहे थे तो इसको कट ऑफ कम करके फिर और कैंडिडेट को सेलेक्ट किया। ऐसे ही आप देख लीजिए गुवाहाटी में यू आर का चालीस, ओ बी सी का तैंतीस, एस सी का तीस और एस टी का पच्चीस। कोलकाता में यू आर का इकतालीस और ओ बी सी का तीस, एस सी का तीस और एस टी का पच्चीस। मैकेनिकल में कोलकाता में यू आर का तैंतालीस और ओ बी सी का तीस, एस सी का तीस और एस टी का पच्चीस। ऐसे मुंबई में यहाँ पे यू आर का सैंतालीस और ओ बी सी का इकतालीस, एस सी का अड़तीस और एस टी का सत्ताईस। तो ये पूरा जोन का है, वीडियो लंबा हो रहा है, आप एक बार हम आपको ऊपर से नीचे तक स्क्रॉल कर देते हैं, आप मिला लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि किस जोन में कट ऑफ ज़्यादा जाता है। वैसे जो डेंजर जोन माना जाता है वो इलाहाबाद हुआ और अहमदाबाद, अजमेर, ये मुंबई, ये कोलकाता, इन सब का कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा रहता है। और भी बोर्ड हैं जिसका कट ऑफ मैं नहीं, जो मेन मेन है उसका उसका कट ऑफ मैं दिखा दिया हूँ आपको। तो गोरखपुर का कट ऑफ कुछ कभी किसी एग्ज़ाम में कम रहता है, किसी एग्ज़ाम में ज़्यादा रहता है। जैसे लोको पायलट में गोरखपुर का कट ऑफ कम था, फिर जो जेई का पेपर हुआ था उसमें भी कम था, लेकिन ग्रुप डी में गोरखपुर का कट ऑफ काफ़ी हाई गया था। ऐसे ही एनटीपीसी में भी गोरखपुर का कट ऑफ थोड़ा कम था, इलाहाबाद का बहुत ज़्यादा गया था। तो ये कट ऑफ कोई एक्यूरेट मतलब अनुमान नहीं लगा सकता है कि कहाँ पे कितना जाएगा। बस आप एक बार इसको देख लीजिए और एनालिसिस कर लीजिए कि हाँ किस जोन से हम फॉर्म अप्लाई करें ताकि मेरा सिलेक्शन हो जाए।
तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, मेरे चैनल से जुड़ जाइएगा और ऐसे ही जितने भी इन्फॉर्मेशन रहते हैं मैं उसका वीडियो बना के डालता रहूँगा। आगे मैं आपको सी बी टी टू का भी स्कोर कार्ड दिखाऊंगा और तैयारी का जो कैसे तैयारी करें आपको बताता रहूँगा। चलिए फिर वीडियो लंबा हो रहा है, फिर बाद में मिलते हैं। धन्यवाद।